पिछली क्लास में आपको बताया गया था कि स्टैटिक्स आफ इंडिया एंड इस्ट इट इट इस नेगले मलब की जो भारत की पड़ोसी कंट्रियां हैं उनके डाटा दिये गये थे और इनका स्टैटिक्स एक चार्ट दिया गया था जिसमें एक पार्ट था मानो विकास सू पुचकांग हमने बताया था कि इसमें सबसे अधिक अगर पड़ोसी देशों में देखें तो स्री लंका का है 71 रैंक भारत की 129 मेमार की 145 पाकिस्तान की 152 नेपाल की 147 और बांगला देश की 135 तो इसी को जानना है यह रिपोर्ट जारी कौन करता है किस मानक के आधार पर जारी होती है इसके बारे में जानना है तो मानौ बिकास रिपोर्ट Human Development Reports मानौ बिकास हूचकांग के रिपोर्ट सयुक्त रास्ट बिकास कारिकरम एन की UNDP द्वारा जारी की जाती है आपसे कभी पूछा जाए मानो विकास सूचकान कौन जारी करता है तो विकल्थ में रहेगा UNDP या हिंदी है संयुक्त राष्ट विकास कारिक्रम यह एक वार्षकी रिपोर्ट है यानि प्रतिवर्स जारी की जाती है इसमें मानक क्या है जीवन प्रत्यासा अवसत जी ने किया हूँ साच्छर्था यानि सिछ्छा और आय यानि इनकम इन मानकों के आधार पर प्रकासित की जाती है UNDP ने यह रिपोर्ट पहली बार 1990 में जारी की थी यानि सबसे पहले 1990 में SDI रिपोर्ट जारी की गई थी 2019 में जो रिपोर्ट जारी हुई उसमें 189 यानि 189 कंट्री सामिल की गई थी यानि The Human Development Index and Annual Reports Results by the United National Development Program यानि UNDP यानि United National Development Program Based on Standard of Life Experience यानि Life Experience क्या है Education और Income इन बेस के आधार पर यह रिपोर्ट जारी की जाती है और SDI रिपोर्ट वाज फर्स्ट रिलीजड इन 1990 हैनि कि 1990 में पहली बार रिपोर्ट जारी की गई थी बाकी समझना है इस बार एक 189 इन 189 कंट्रि इसमें सामिल हुई थी इस विकास रिपोर्ट में समझना है कि यह मानो विकास रिपोर्ट है इसमें जो सबसे अधिक रैंक जारी करता है यह पराप्ट करता है उसे human विकास सूचकांक की first country सामिल की जाती है और जो उसको सबसे कम rank प्राप्थ होती है वो सबसे अंतिम एने 189 कंट्री सामिल किया जाता है तो home work है इसको देखना है कि 2019 में जो ESDI report जारी हुई उसमें first, second और third नंबर पर कौन सी कंट्रियां है और सबसे अंतिम देश कौन सा है जहां का human development index जो है सबसे खराब था या सबसे खराब इस्थित प्राप्त हुई है इसके बारे में आपको ये आपको search करके से तयार करना है अपने notes पर इसको भी download करना है कि कौन सा human development 2019 में यानि 19 में पहली country, second country, third country कौन कौन से है और अंतिम कौन सा है भारत की position याद रखना है सिलंका की position याद रखना है पाकिस्तान की position याद रखना है अब अगला है topic BMI यानि body mass index सरीर द्रब्यमान सूच का अंग तो ये BMI या body mass index है क्या इसके माध्यम से किसी भी ब्यक्ति के सरीर के पोसाण स्तर को पता किया जाता है कि उसका पोसाण स्तर सामान है कि सामान से कम है कि सामान से अधिक है इसके बारे में देखें यदि किसी ब्यक्ति के पोसाण स्तर की माप करता है यानि it measures the nutrients level of a person अधिक्ति का BMI सामान है की सामान से कम है की सामान से अधिक है यानि that the person BMI normal है, below normal है की above normal है इसकी गरणना करना सरल है यानि एक परकार से easy calculator है इसके लिए ब्यक्ति के भार चाहिए और height चाहिए भार किसमें चाहिए kg में, height किसमें चाहिए m mater में यानि it required person weight kg में यानि height meters में तो इसका formula क्या है ये formula है जिसे हम कहते है BMI formula metric BMI formula दो फार्मूले होते हैं जिसमें metric सबसे उप्यूक्त है तो metric BMI formula यानि weight kg upon height meter का square समझा गया दोसरी रिकार से कहें तो w upon h chi square ठीक है ये क्या है BMI का formula है मतलब w weight चाहिए kg में height चाहिए meter में और उसका square एक example लेकर देखते हैं अगर किसी बैक्ति का weight 68 kg है और उसकी height 165 cm है आप cm में मापते हैं तो उसे meter में बना दीजे 1.65 meter BMI बराबर पहले क्या देना है weight देना है तो weight लिखे 68 upon height 1.65 का square 1.65 का square इसको अगर transfer करें 2.72 इससे divide कर देंगे 25 यानि इसका BMI गुडांग कितना है 25 है समझा गया इसी प्रकार से आप अपना weight निकाल सकते हैं अपनी height निकालिए divide करिए और आपका BMI गुडांग कितना आता है इसके बारे में आपको समझना है तो BMI child range क्या है यानि BMI जो निकलता है किस कहां से कहां तक कि गुडांग को किस काटेगरी में रखा जाता है तो जिन परसन का BMI less than 80.5 यानि 18.5 से कम है उन्हें वजन सामान से कम यानि less than normal weight कहा जाता है यानि कि उनका वजन 18.5 से कम BMI आता है तो मतलब उनका वजन क्या है सामान से कम है यदि BMI 18.5 से 24.9 तक आता है तो वजन सामान माना जाता है यानि नार्मल वेट है उनका 18.5 से 24.9 तक सामान्य वजन है यह होना चाहिए इसके बाद BMI 25 से 29.9 यानि कि 25 to 90.9 है तो वजन ज्यादा है ओवरवेट है यानि इसमें आपको ओवरवेट का मतलब है इसमें आपको ब्लड प्रिसर की बीमारियां कहीं अधिक काम करने पर सांस फोलना सीड़ी चढ़ने में दिक्कत होना आइसी समस्याओं का सामना करना पर सकता है और अगर BMI आपका 30 से अधिक है तो आपको we have the 10 30 है तो ओविसिटी है यानि अत्य मुटापपा है यहाँ पर आपको हाल इक ठीक है न आ ऐसी बीमारियां आपको आती है यासी बीमारियों की संभावनाय रहती है तो यह वीमाई रेंग प्याद रखना है लेस देंड 80.5, 18.5 तो आप कम है आपका मानक होना कितना चाहिए 18.5 से 24.9 के बीच आना चाहिए ये सामानने वजन है अगर ये 25 से 29.9 तक आता है तो वजन ज्यदा है 30 से अधिक आता है तो आप अती वजन वाले हैं ये अती मुटापा आपके पिछले चैप्टर में एक इकोनॉमिक्स जियोग्रोफिक रेव यह मैं हम抱ejत सतत विकास के बारे में बताया था तो विकास की धारनीता भी ऐक प्रकार से वही है सस्टेनवीर्टी और अफ डेवलपमेंट अफ सस्टेनष की तो धारनीता का मतलब क्या होता है। ऐसा विकास करना जो आने वाले कई वर्सों तक सतत चलता रहे। धारडीता होती है यह सतत चलता रहे वही धारड़ियत कहलाता है यह तभी संभव है जब हम संसाधनों का दोहन करने के बजाए उनका विभेक पूर्ण इस्तेमाल करें यह संसाधनों का अंधा धुन धोहन ना करें बलकि उनका क्या करें विभेक पूर्ण तरीके से दोहन करे इस इस पॉसिबिल ओनली विन वी यूज रिसोर्सेश जिडियूसरी इंसेट इन एक्सपॉर्टिंग दिम यानि कि एक प्रकार से विवेक पूर्ण तरीके से हम इनका उप्योग करेंगे जिडियूसरी तरीके से हैं एक्सपॉर्टिंग यानि इनका हम उप्योग करेंगे दोहन करेंगे तो धार्डी विकास संभो हो सकता है तो आपको एक सब्समें समझना है धार्डी यीता का मतलब क्या है ऐसा विकास करना जो आने वाले कई वरसों तक सतत चलता रहे और विकास क्या है विकास का मतलब है वर्तमान खुस बनाना ही नहीं है बलकि आने वाली पीडियों के लिए बहतर भविस भी तयार करना है तो विकास का मतलब है कि हम वर्तमान को ही बहतर ना बनाएं बलकि आने वाली पीडियों के लिए बहतर भविस तयार करें वही development means not only making the present happy but also creating a better future for the coming generation याने वाली generation जो हमारी coming generation है उसके लिए हम better future तयार करें यही क्या है विकास है तो आप विकास की धारणिता का मतलब समझ गए होंगे हम ऐसा development करें जो आने वाले कई वर्सों तक चलता रहे और लोगों के भविष्य को बहतर बनाने का कारे करता रहे यही विकास की धारणिता है इसको हम दो उधारण के माध्यम से समझेंगे एक ऐसा उधारण समझेंगे जो दो डॉन के बारे में तो पहला हविघत जल से देखना है यह अंगर्डर हवाटर नवी करन साधन का उधारण है में जो अंगर्ड वाटर है वो नवी करण साधन का उधारण है यानि ग्राइड वाटर इज это एक्जाम्पल आब आफ्र रिनेवल रिसोरसे लिजाइसे फसल पाउधे की तरह इन साधनों की पुनाभम पूरती प्रकती पती करती जैसे रिप्लेश्मेंट करता है यानि फिर रिनेवल करता है वैसे इनकी भी रिनेवल होती है लेकिन यहां यहां भी हम इन साधनों का अति उप्योग कर सकते हैं यानि हार एवेंदेजर रिकावर में सब्लिदी रिकवर मेंत वर्यूजेश्ड यानि हम इनका अधिक उप्योग कर सकते हैं जब हम इनका अधिक उप्योग करेंगे तो इनका जो Divine है जो रिनेवल स्पीड है वो कम हो जाएगी तो क्या होगा जैसे भूमिगत चलका यदि हम के द्वारा हो रही पुनह पूर्ति से अधिक प्रियोग करते हैं यानि बरसांस से जितना underground water resource होता है उससे ज़्यादा हम tubal के माध्यम से जल निकाल लें तो इन साधनों का अतियोग कहा जाता है यानि in this case of underground water if we use more than what is being replaced by rain then we would by overuse in resource यानि जब हम अतियोग क्या है कि जितना renewable हो उससे अधिक हम उप्योग कर जाए उससे अतियोग कहा जाता है तो underground water इंडिया की condition देखना है देश के कई भागों में भूमिगत जलका आतियोग होने की गंभीर एक संक्ट मलब उप्योग होने का गंभीर संक्ट है यानि देश के कई भाग हैं जहां पर underground water का आतियोग होता है जैसे दिया है underground water underground ground water is under serious threat of the overuse is many parts of the country 300 जिल्यों से सुचना मिली है कि वहां पिछले 20 सालों में पानी का इस्तर चार मीटर से नीचे गिर गया है यानि एबाउट थर्ट थरी हंड़ डिस्ट्रिक्स है रिपोर्ट्स ए वाटर लेवर डिक्लीन आफ डिक्लीन आफ ओवर फोर मीटर्स डियूरिंग दा पास्ट टॉंटी यार यानि पिछले 20 सालों में लगभग चार मीटर अंडर गाउंड वाटर जो है कहां चला गया नीचे जला गया है यह रिपोर्ट प्राप्त हुई है बागे देखते हैं उदाहरां दूसरा हम क्रूड आइल की बात करेंगे क्रूड आइल या मिनेल्स कर देजिए क्रूड आइल या कच्छा तेल की बात करेंगे यह एक गैर नवी करण साधन है क्रूड आइल कैसा साधन है गैर नवी करण योग साधन है तो क्रूड आइल या मिनेलाइस नान रिनेवल डिसोर्स आर नान रिनेवल डिसोर्स है जो से प्रियोक के पष्धाच समाप्त हो जाते हonna जैसे बताया गया कि जो अंडरगांड वाटर है ुरनिवल है यानि कि वहरुबन यावल करता है बराबर टयार भी होता रहता है तो जितना हम यूज करते हैं यूज करते हैं औहенно अधिक एक निश्चित भंडार है एक निश्चित मात्रा में इनका भंडार है और इनकी पुनाहपूर्थी नहीं होती है यानि दोज विस्ट विल गेट मलब की एक प्रकार से कहें कि यह रिप्लेश्ड नहीं होते हैं यानि पुनाहपूर्थ इनकी नहीं होती है तो कुर्डायल डिसोर्स की एक रिपोर्ट देखनी है हम चेत्र या कंटरी कर दोजे रिजंन कंटरी रिजंस Aa कम्न histó Bis600 का हम कितने साल तक हम यूज कर सकते हैं तो वह भाग दिए है मिडिल एस्ट यहां दिया है 807.7 million battle crude oil है और इसका हम लोग 70 years 17 years तक उपयोग कर सकते हैं U.S.A. है यहाँ 50 मलब 50 कहते हैं या 50,000 million battle crude oil है और इसका 10.25 year यूज कर सकते हैं लेकिन crude oil बहुत सी छेतर हैं जहाँ पर crude oil की स्रोत नहीं है वो लोग यहीं से crude oil मंगाते हैं इसलिए वर्ल्ड की अगर बात करें तो 1696.6 thousand million battle crude oil है और इसका अगर हम उपयोग देखें तो कितने समझ तक कर सकते हैं 50.22 years यानि कि अगर हम जो हमारे crude oil उपयोग की गती है उसी दर से हम इसका उपयोग करते रहे तो अगले 50 year में crude oil समाप्थ हो सकते हैं यदि कच्चे तेल का प्रियोग वर्तमान दर से चालू रहे तो भंडार केवल 50 वर्स में समाप्थ हो जाएंगे if the use of crude oil countries at the current rate then these resource reserve will be excited only 15 year ठीक है तो यह इसी प्रकार से समझना है कि अगर हम इसी speed से इसका उपयोग करते रहे तो अगले 50 वर्स में crude oil समाप्थ होगा आप exercise चेक्स करेंगे तो वहाँ इससे question है इसलिए हमने उद्धाराण समझा के बताया जिससे आप question को कर ले